नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। लोकसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान अब कभी भी किया जा सकता है। जैसे ही तारीखों का ऐलान होगा, आचार संहिता भी जल्द से जल्द लगती हुई नजर आएगी। लेकिन सवाल यहां पर ये उठते हैं कि आखिरकार इन लोकसभा चुनाव में किस तरह से गांधी परिवार के सदस्य उतरते हुए नजर आएंगे। क्या वाकई में एक बार फिर से कांग्रेस नेता राहुल गांधी Amethi से चुनाव लड़ेंगे या फिर रायबरेली से? पहली लिस्ट कांग्रेस की जारी की जा चुकी है, उम्मीदवारों के नाम सामने आ चुके हैं। उनतालीस उम्मीदवारों के नाम सामने आए, जिसमें देखा गया कि राहुल गांधी वायनाड से चुनाव लड़ते हुए देखे जाएंगे। लेकिन अभी भी सवाल यहां पर बनते हैं Amethi सीट को लेकर। इसी बीच अब यहां पर सवाल लगातार बने हुए हैं राष्ट्र महासचिव priyanka Gandhi वाड्रा को लेकर। आखिरकार वह रायबरेली से उतरेंगी या फिर Amethi से। और इस दौरान अब प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष ajay rai ने फिर जानकारी दे दी है। ajay rai जो साफ तौर पर कहते हुए नजर आए हैं कुछ महीनों पहले ही कि rahul गांधी का Amethi से चुनाव लड़ना लगभग तय है, संभावनाएं जताते हुए नजर आए। लेकिन अब ajay rai क्या कुछ कहते हैं इस मामले पर, ये आपको बताते हैं। दरअसल ajay rai ने एक बार फिर से लोकसभा सीटों को लेकर अपनी बात रखी है। उनका कहना यहां पर गांधी परिवार के सदस्यों को लेकर रहा है। ajay rai ने जानकारी दी है कि उत्तर प्रदेश कांग्रेस की चुनाव समिति ने रविवार को सर्वसम्मति से एक प्रस्ताव पारित किया, जिसमें आग्रह किया है कि गांधी परिवार का कोई सदस्य ही आगामी लोकसभा चुनाव में रायबरेली और Amethi से चुनाव लड़े। ऐसा इसलिए क्योंकि इन संसदीय क्षेत्रों की जनता और पार्टी कार्यकर्ता चाहते हैं वे यहां से चुनाव लड़े। उनका कहना है कि उन्हें उम्मीद है कि पार्टी उम्मीदवारों की अगली सूची में गांधी परिवार के सदस्यों के नाम शामिल होंगे। दूसरी ही तरफ ajay rai कहते हैं कि प्रस्ताव को केंद्रीय नेतृत्व को भेज दिया गया है, अंतिम फैसला सीईसी यानी कि केंद्रीय चुनाव समिति का होगा। अब देखते हैं कि आने वाले वक्त में यहां पर सीईसी क्या कुछ अहम फैसला सुनाती है। आपको बता दें कि 6 मार्च को प्रदेश कांग्रेस के एक नेता का दावा रहा कि राहुल गांधी Amethi से लोकसभा चुनाव लड़ेंगे। लगभग तय माना जा रहा है राहुल गांधी का नाम। 2019 में राहुल गांधी को smriti irani ने हार का सामना कराया था। अब यही देखना होगा कि Amethi से राहुल गांधी उतरते हैं या फिर priyanka Gandhi उतरती हैं, तो क्या smriti ईरानी इस बार जीत बोल पाएंगी या नहीं, ये देखना काफी ज्यादा दिलचस्प होगा। तकरीबन पचपन हजार वोटों के अंतर से राहुल गांधी हारे थे। इस बार राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा के चलते क्या राहुल गांधी को इतना बड़ा प्रॉफिट मिल पाएगा या नहीं। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही। तब तक के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।